Hello everyone, Chapter number 3 हम कर रहे हैं। Retailing स्टार्ट कर लिया है ऑलरेडी हमने। uh, मेरा नाम है Heena Mistry. uh, हम लोग कर रहे हैं आपका Chapter No. 3, जिसके अंदर ऑलरेडी 2 लेक्चर्स हमने कर लिए हैं। अगर आपने नहीं देखा है स्टूडेंट्स तो आप, uh, आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसको रेफ़र कर सकते हैं। अब वो 2 लेक्चर्स में हमने पढ़ा था कि Retailing क्या होता, Retailing के बारे में उसका मीनिंग देख लिया था और उसमें ऑर्गेनाइज Retailing क्या होता है, अनऑर्गेनाइज क्या होता है, वो हमने पढ़ लिया था उस लेक्चर में। एंड उसके बाद हमने पढ़ा था ट्रेंड क्या है, Retailing, ऑर्गेनाइज Retailing के लिए क्या ट्रेंड रहा था एंड ऑर्गेनाइज Retailing के लिए ग्रोथ हम पढ़ रहे थे कि क्या क्या फैक्टर्स थे उसके ग्रोथ के लिए। काफ़ी सारे पॉइंट्स हमने वहाँ पे कर लिए थे। लास्ट के 2 पॉइंट वहाँ पे बाकी थे, जो था आपका 9 point consumer the prime mover. ठीक है, अब यहाँ पे उन लोगों ने बताया है कि कंज्यूमर जो होता है, हमें पता है consumer is the king of market. Consumer की जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से ही सप्लायर काम करता है, उसे उसी उसको ही ध्यान में रख के, कंज्यूमर को ध्यान में रखने ही रख के ही बिजनेस करना पड़ता है। क्योंकि अगर कंज्यूमर सेटिस्फाइड नहीं है, उसकी रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से उसको प्रोडक्ट या सर्विस नहीं मिलता है, तो ऑफकोर्स कंज्यूमर क्या करने वाला है, वो शिफ्ट हो जाएगा हमारे कॉम्पिटिटर के पास। तो अगर हमें कस्टमर को टिकाए रखना है तो हम क्या करने वाले हैं, उसकी एक्सपेक्टेशन के हिसाब से हम प्रोडक्ट या सर्विस उसे देने वाले हैं। तो ये जो कस्टमर की साइड से डिमांड आती है वो हमेशा सप्लायर को या सर्विस प्रोवाइडर को ध्यान में रखनी पड़ती है। तो यहाँ पे उन लोगों ने क्या बताया है, कंज्यूमर द प्राइम मूवर, मतलब ये सबसे मेन हो जाता है किसी भी बिजनेस के लिए। A variety of factors seem to be seem to influence the growth in the organized retailing industry. Consumer pull, however, seems to be the most important driving factor behind the sustenance of industry. Consumer pull हमेशा सबसे ज़्यादा मेन रहेगा बिजनेस के लिए। अब ये कंज्यूमर पुल क्या होता है, तो कस्टमर्स की जो डिमांड रहती है, कस्टमर को जिस तरीके का प्रोडक्ट चाहिए, सर्विसेज चाहिए, जो उन्होंने एक्सपेक्ट किया हुआ है, जो उनकी रिक्वायरमेंट है, उसे हम बोलेंगे कंज्यूमर पुल। और हमेशा बिजनेसमैन को क्या ध्यान रखना है, ये कंज्यूमर पुल के बारे में हमेशा ध्यान रखना है कि कस्टमर को क्या-क्या चाहिए। Now besides increasing purchasing power, a variety of other factors also seem to fuel the retailing boom. With increasing double income households and working women, there is increasing pressure on time with very little time being available for leisure. अब क्या हुआ है, आजकल के वर्ल्ड में पहले कैसा था कि एक ही पर्सन अर्न करता था, जो घर में जो मैन है वही अर्न करते थे, लेकिन अब क्या हुआ है, डबल इनकम हाउस होल्ड हो गए हैं। डबल इनकम हाउस होल्ड मतलब हस्बैंड एंड वाइफ दोनों ही काम करते हैं, पार्ट टाइम, एक पार्ट टाइम रहता है, अनदर पार्ट टाइम हो या फुल टाइम हो या जो भी हो, मतलब दो लोग अर्न करते हैं इनकम, तो डबल इनकम हाउस होल्ड हो गया है। विमेन भी काम करने लगी है, उसकी वजह से क्या हो गया है, टाइम जो रहता है उन लोगों के पास हाउस होल्ड एक्टिविटी मैनेज करने का वो बहुत कम हो गया है। ठीक है, इसके लिए वो लोग क्या प्रेफर करते हैं कि ऑर्गेनाइज Retailing, जैसे कि जो शॉप मॉल्स है, सुपर मार्केट्स है, वहाँ पे जाके उनको वहीं पे सारी ही जो रिक्वायरमेंट है उनकी वही एक ही जगह से उन्हें मिल जाती है, वो भी अच्छा एटमॉस्फेयर रहता है, कन्वीनियंस रहती है, तो वो लोग वहाँ पे जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो वही उन लोगों ने बताया है कि with the increase in double income households and working women, there is increasing pressure on time, with very little time being available for leisure. In this scenario, consumers are seeking the convenience of one-stop shopping whereby they could have better utility of time. क्या होता है, एक ही जगह से उनको सारी ही चीज़ें मिल जाए तो उनका टाइम काफ़ी सारा बच जाता है। जबकि वो अनऑर्गेनाइज Retailing से शॉपिंग करने जाए तो उन्हें बहुत सारी शॉप में जाके अलग-अलग चीज़ें लेनी पड़ेगी, जबकि ऑर्गेनाइज Retailing में अगर वो जाते हैं तो एक ही जगह पे जाके सुपरमार्केट में गए तो वहीं से उनको सारी चीज़ें जो उनकी रिक्वायरमेंट है वो वहीं से मिल जाती है और उनका टाइम बच जाता है वहाँ पे। आगे उन लोगों ने बताया है customers are also seeking speed and efficiency in processing, being more aware consumers are on the lookout for more information, better quality and hygiene as well as increase customer service. अब आजकल के ज़माने में क्या हो गया है, कस्टमर के साथ काफ़ कस्टमर को काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन मिल गई है कि कौन-कौन सी क्वालिटी के प्रोडक्ट मिलते हैं मार्केट में, ठीक है, कहाँ अच्छी प्राइस पे मिलता है, कहाँ अच्छी सर्विस मिलती है। तो एक्सपेक्टेशन कस्टमर की काफ़ी सारी बढ़ गई है एंड वो एक्सपेक्टेशन फुलफिल होती है ऑर्गेनाइज Retailing में। Now this changes in the consumer behaviour also gives a boost for the retailing industry. ये जो कस्टमर के माइंडसेट में चेंजेस आए हैं, पहले जो कस्टमर सोचते थे कि खाली हमें प्रोडक्ट लेके आ जाना है शॉप में से, जबकि अभी कस्टमर सोचते हैं कि नहीं, हमारा टाइम बचना चाहिए, हमें एक ही जगह से सब कुछ मिल रहा है, प्लस अच्छा एटमॉस्फेयर मिल रहा है, अच्छी फैसिलिटी मिल रही है, अच्छी सर्विस मिल रही है। तो ये जो कस्टमर का माइंडसेट चेंज हुआ है उसकी वजह से भी ऑर्गेनाइज Retailing में काफ़ी सारा इंक्रीज़ हुआ है, काफ़ी उसको बूस्ट मिला है। ठीक है, तो ये नाइन्थ पॉइंट हमने देख लिया जो था कस्टमर के related, consumer the prime mover.
Now next is government reforms. अब हमने देखा था कि गवर्नमेंट ने भी क्या किया है, काफ़ी सारी हेल्प की है कंट्री में आ, हमारे Retailing को डेवलप होने में। तो उसकी वजह से भी क्या हुआ है, Retail ऑर्गेनाइज Retailing काफ़ी ग्रो कर रहा है कंट्री में। तो the Indian government allowed up to 100% foreign direct investment, 100% FDI allow किया in single brand retailing, due to which foreign multinational like Reebok, Nike can now operate directly in Indian market. 100% का FDI अलाउ किया है, इसके लिए वो डायरेक्टली काम कर सकते हैं हमारे इंडियन मार्केट में foreign multinationals, instead of going through franchisee route which they were adopting earlier. पहले क्या था, ये 100% FDI मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है हमारी कंट्री में जो अदर कंट्री के बिजनेसेस इन्वेस्ट करते हैं, पहले 100% अलाउ नहीं था। इसके लिए वो लोग क्या करते थे, फ्रेंचाइजी सिस्टम फॉलो करते थे। जबकि अभी गवर्नमेंट ने क्या किया, 100% अलाउ कर दिया है। इसकी वजह से वो डायरेक्टली हमारे बिजनेसेस में इन्वेस्ट कर सकते हैं, फ्रेंचाइजी में उस उनको जाना नहीं पड़ता। The government has also allowed up to 51% FDI in the multi brand retailing. Multi brand में उन्होंने 51% अलाउ किया है गवर्नमेंट ने, which would further give a boost to the retail sector in India. It is to be noted that at present FDI in retail is kept on hold by several states government in India. ये चीज़ भी हमने आगे पढ़ी थी कि हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो अलाउ कर दिया है, लेकिन फिर भी इन्वेस्टमेंट करने के लिए इंडिविजुअल जो स्टेट्स है जहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है उस स्टेट गवर्नमेंट का अप्रूवल लेना बहुत ही ज़रूरी है, उसके बिना वो इन्वेस्टमेंट नहीं हो सकता। तो यहाँ पे उन लोगों ने क्या बताया है कि it is to be noted that at present FDI in retail is kept on hold, hold पे अभी रखा गया है investment by several states government in India. कुछ स्टेट की गवर्नमेंट ने अभी भी होल्ड पे रखा है उस इन्वेस्टमेंट डिसीजन को। ठीक है, तो ये चीज़ें हमने पढ़ ली, गवर्नमेंट रिफॉर्म्स भी हमने देख लिया स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे आपके ये टॉपिक ख़त्म हो गया है। अब हम आगे बढ़ने वाले हैं सर्वाइवल स्ट्रेटजीज। चलिए आगे बढ़ते हैं आपका survival strategies for unorganised retailing. Survival strategies for unorganised retailing हम देखने वाले हैं स्टूडेंट्स। तो अब यहाँ पे आगे हमने देखा ऑर्गेनाइज Retailing के बारे में। जो ऑर्गेनाइज Retailing रहता है, बड़े-बड़े मॉल्स रहते हैं, सुपर मार्केट्स, डिपार्टमेंटल स्टोर्स, उनके बारे में हमने कुछ पढ़ा। अब यहाँ पे हम देखने वाले हैं अनऑर्गेनाइज Retailing के बारे में पढ़ेंगे। जो हमें पता है कि लोकल एरिया में जो हम शॉप्स देखते हैं, छोटी-छोटी शॉप्स रहती है, किराना स्टोर्स है या जनरल स्टोर्स है, ठीक है, जहाँ पे एक ही पर्सन ओन करता है उस बिज़नेस को एंड मैनेज करता है उस बिज़नेस को, या तो फिर उसके फैमिली मेम्बर्स जो रहते हैं वो उसे सपोर्ट करते हैं एंड हेल्प करते हैं, वो हो जाता है अनऑर्गेनाइज सेक्टर। तब यहाँ पे उन लोगों ने क्या बताया है, सर्वाइवल स्ट्रेटजीज। सर्वाइवल, सर्वाइव करना मतलब, आ, मतलब जो हम बोलेंगे ना कि डिस्ट्रॉय नहीं हो जाना, मतलब हमें बचना है। अब इसका मतलब क्या हुआ सर्वाइवल का, कि मार्केट में हमें हमारे बिजनेस को बचाना है, टिकाए रखना है। क्यों टिकाए रखना है? क्योंकि हमने पढ़ा कि अब क्या हो रहा है, ऑर्गेनाइज्ड Retailing धीरे-धीरे ग्रो कर रहा है, धीरे-धीरे वो आगे बढ़ रहा है, ठीक है, उसका डेवलपमेंट बढ़ रहा है। कस्टमर का माइंडसेट जो पहले था शॉपिंग के लिए वो अभी चेंज हो गया है, क्योंकि कस्टमर्स क्या प्रेफर करते हैं कि भाई लोकल शॉप से अलग-अलग शॉप से ख़रीदने जाओ, शॉपिंग करने जाओ, इससे अच्छा है हम ऑर्गेनाइज Retailing में जाते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, बहुत सारी वैरायटी ऑफ प्रोडक्ट मिलता है, बहुत सारी सर्विसेज मिलती है, बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती है, एटमॉस्फेयर अच्छा रहता है। तो उसकी वजह से क्या होता है, कस्टमर प्रेफर करते हैं ज़्यादातर वहाँ जाना, लोकल शॉप्स में वो आना पसंद नहीं करते हैं। एंड उसकी वजह से क्या हुआ है, जो अनऑर्गेनाइज्ड Retailing है उसको मार्केट में सर्वाइव करना मुश्किल हो गया है, ठीक है, उनका बिजनेस में उनको प्रॉफिट अर्न करना मुश्किल हो गया है, क्योंकि उनके पास कस्टमर्स कम आते हैं, सेल्स कम होता है, उसकी वजह से प्रॉफिट कम होता है, एंड प्रॉफिट कम होने की वजह से धीरे-धीरे वो बिजनेसेस बंद हो जाते हैं। तो अब यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं कि उन सेक्टर को, अनऑर्गेनाइज Retailing सेक्टर को अगर बचना है, मार्केट में टिके रहना है, तो उनको क्या-क्या करना पड़ेगा। अब हम खुद भी सोच सकते हैं कि मान लो हम खुद बिजनेसमैन हैं, हमारी शॉप है, लोकली कुछ शॉप है हमारी एक आध, तो हमें हमारे बिजनेस को टिकाए रखने के लिए हम क्या करेंगे, कौन-कौन सी चीज़ें, कौन-कौन से प्लान हम करेंगे, कौन-कौन सी स्ट्रेटजी हम फॉलो करेंगे, ठीक है। कस्टमर को हम खुश रखेंगे, अच्छा प्रोडक्ट देंगे, अच्छी सर्विसेज देंगे, ठीक है, उन्हें क्या चाहिए उसके बारे में हम सोचेंगे, आफ्टर सेल सर्विस देंगे, ठीक है। ऐसी सारी चीज़ें हम कुछ हमारे दिमाग में सोच सकते हैं कि भाई हमारा अनऑर्गेनाइज Retailing बिजनेस है तो हम क्या करेंगे। तो वैसे ही यहाँ पे उन लोगों ने स्ट्रेटजी कुछ हमें दिए हुए हैं, वो हम अभी पढ़ेंगे एक एक करके। तो retail strategy is a definite plan which a retailer frames to secure and maintain Secure and maintain customers and to develop long term customer relationship. क्यों करना है उसे ये स्ट्रेटेजी बनाना है? सिक्योर एंड मेंटेन कस्टमर, हमारा बिजनेस सिक्योर करना है, कस्टमर को मेंटेन करना है और डेवलप करना है लॉन्ग टर्म कस्टमर रिलेशनशिप। मतलब कस्टमर लॉन्ग टर्म के लिए हमारे पास टिकना चाहिए, ऐसे नहीं कि एक दो बार आया और वो कस्टमर चला गया। Unorganised retailers face tough competition from organised stores. This is because organised stores enable variety of choice, offer friendly customer service, permits exchange of items, a good store ambience, ambience मतलब atmosphere, provide discounts, offer a range of items or service under one roof. ठीक है, अनऑर्गेनाइज सेक्टर को ऑर्गेनाइज सेक्टर से, Retailing सेक्टर से कंपटीशन क्यों मिल रहा है, ये सारे ही रीजंस की वजह से। क्या हो रहा है वहाँ पे वैरायटी ऑफ चॉइस है, बहुत सारे प्रोडक्ट्स है, offer friendly customer service, permits exchange of items, exchange भी हम वहाँ जाके कर सकते हैं अगर हमें प्रोडक्ट पसंद नहीं आया तो। Good store ambience, atmosphere, store का एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा रहता है, फैसिलिटीज़ अच्छी रहती है, प्रोवाइड डिस्काउंट, डिस्काउंट मिलता है, offer a range of item और सर्विस अंडर वन रूफ, एक ही जगह पे ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती है। इसके लिए कस्टमर सीधा वहाँ पे जाना प्रेफर करता है। और हमने एक चीज़ ये भी पढ़ी थी कि अभी क्या हुआ है, डबल इनकम हाउस होल्ड हो गए हैं, इनकम बढ़ गई है लोगों की, मिडिल क्लास लोगों की इनकम, परचेसिंग पावर उनका बढ़ गया है, उसकी वजह से भी लोग प्रेफर करते हैं वहाँ पे जाना। Now due to competition from organized retail, some of the traditional stores, especially the gro- grocery stores, have down their shutters in metros like Mumbai. But instead of shutting down the business, it is advisable to develop survival strategies and remain competitive in the market. कुछ कुछ बिजनेसेस तो क्या हो गए, सीधा बंद ही हो गए हैं, लेकिन अगर वो कुछ सर्वाइवल स्ट्रेटजी बनाएंगे तो वो मार्केट में टिक सकते हैं। Some of the survival strategies for unorganized retailers in India are, अब हम देखने वाले हैं एक एक की कौन कौन सी ये सर्वाइवल स्ट्रेटजीज है जो वो फॉलो कर सकते हैं। सबसे फर्स्ट है कस्टमर रिसर्च। रिसर्च करना मतलब कुछ इंफॉर्मेशन लेना, किसी चीज़ के बारे में सिस्टमेटिकली कुछ जानना। तो अब यहाँ पे कस्टमर रिसर्च हमें सबसे पहले करना है कि कस्टमर को क्या-क्या चीज़ें, कैसी कैसी टाइप के प्रोडक्ट्स चाहिए, सर्विसेज चाहिए, कौन सी उसमें वैरायटी चाहिए, कैसे क्वालिटी का चाहिए, किस प्राइस पे चाहिए, ठीक है। तो ये सारी ही चीज़ें जान के हम उसी तरह के प्रोडक्ट एंड सर्विस कस्टमर को प्रोवाइड कर सकते हैं, ताकि कस्टमर, अ, ऑर्गेनाइज Retailing में जाने की बजाय हमारे पास आए, अनऑर्गेनाइज Retailing में वो आए।
तो the unorganized retailers must conduct customer research at at least an informal one with a few customer. देखिए, अब ये रिसर्च ज़रूरी नहीं है कि आप फॉर्मली ही करें, इनफॉर्मली भी कर सकते हैं। मतलब हमारी शॉप पे कस्टमर आ रहे हैं गुड्स या सर्विसेज लेने के लिए, तो उनसे हम नॉर्मली बातें करते करते पूछ सकते हैं, या तो फिर हम हमारे रिलेटिव्स या फ्रेंड के थ्रू भी इंक्वायरी कर सकते हैं कि भाई कस्टमर कैसी टाइप के प्रोडक्ट या सर्विस प्रेफर करते हैं। तो ये रिसर्च हम इनफॉर्मली भी कर सकते हैं to find out their preferences and reaction towards the store. The customers would be happy to provide some insights in their buying behavior. The information collected must be utilized by the retailers to service the customers better. अब ये जो information हमें मिलती है, हम जब रिसर्च करते हैं तभी वो information खाली लेके रख नहीं देना है। हम क्या करेंगे, उस information को यूज़ करेंगे हमारे बिजनेस में, बिजनेस में एंड उसके प्रोसेसेस चेंज करने में, या कस्टमर को जो गुड्स एंड सर्विसेज चाहिए उसको चेंज करने में हम उस इंफॉर्मेशन को यूज़ करेंगे। तो ये हो गया सबसे फर्स्ट पॉइंट हमारा, कस्टमर रिसर्च करना है हमें। सेकेंड थिंग, इन स्ट्रेटजी हम क्या करेंगे, कस्टमर रिलेशनशिप स्ट्रेटजी। हमारे पास जो कस्टमर आ रहे हैं हम उनके साथ अच्छे से रिलेशन मेंटेन रखेंगे, ठीक है। वो हमारी शॉप में आएंगे तो हम अच्छे से उनसे इंटरेक्ट करेंगे, उनकी नीड क्या है वो अच्छे से याद रखेंगे, किस टाइप के प्रोडक्ट एंड सर्विस उनको चाहिए वो याद रखेंगे एंड अकॉर्डिंगली हम उसे गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। तो customer relationship strategy, nowadays it is vital to maintain extremely good relations with the customers. The traditional retailers have an advantage to develop close relations with the customers. अब जो ऑर्गेनाइज Retailing की हम बात करते हैं, वहाँ पे बिजनेसमैन एंड कस्टमर के uh, अच्छे रिलेशन मेंटेन वहाँ पे नहीं हो सकते, वहाँ पे उन लोगों की पहचान नहीं होती है। जबकि ये जो ट्रेडिशनल रिटेलर्स हैं, अनऑर्गेनाइज रिटेलर्स हैं, लोकल जो शॉप्स रहती है, वहाँ पे क्या होता है, कस्टमर्स एंड बिजनेसमैन एक दूसरे को जानते हैं, क्योंकि वो रूटीन वहाँ पे कस्टमर्स परचेस करने के लिए आते रहते हैं, तो वहाँ पे अच्छे एक्सट्रीमली गुड रिलेशंस मेंटेन हो सकते हैं। They should make efforts to remember the name of the customer, welcome them to store with good facial expression and so on. ये सारी ही चीज़ें बिजनेसमैन कर सकते हैं कि कस्टमर का नाम जाने, याद रखे, उसके बाद अच्छे से उनका welcome करें, उनकी क्या रिक्वायरमेंट है वो बराबर से याद रखे, ताकि नेक्स्ट टाइम कस्टमर आए तो वो उन्हें उसी टाइप का प्रोडक्ट दिखा सके। The retailers must also develop good manners to deal with customers They should not get engrossed in chit chatting with a few clients or friends or hanging on to cell phones, telephone and so on. They should treat the customers with respect. Businessman ने क्या करना है, कस्टमर उसकी शॉप में आ, आता है तो उसे बहुत ही रिस्पेक्ट के साथ, बहुत ही अच्छे तरीके से उसे ट्रीट करना है ताकि वो कस्टमर हमारे बिजनेस के साथ लॉयल रहे, हमारे बिजनेस में ही वो वापस आए। तो ये हो गया हमारा second strategy, customer relationship strategy. अब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं थर्ड स्ट्रेटजी, वो है स्टॉक स्ट्रेटजी। अब ये स्टॉक में क्या आएगा? स्टॉक का मतलब है कि जो हम प्रोडक्ट या गुड्स हमारे बिजनेस में रखते हैं वो, ठीक है, जो प्रोडक्ट हम सेल करते हैं हमारे कस्टमर्स को वो, तो उसके रिलेटेड अब हम क्या स्ट्रेटजी बना सकते हैं कि वो जो हम प्रोडक्ट्स रख रहे हैं कस्टमर्स के लिए वो कैसा होना चाहिए, बहुत सारी वैरायटी अवेलेबल होनी चाहिए कस्टमर के पास, ठीक है, उनको बहुत सारे ऑप्शंस मिलने चाहिए। एंड दूसरी चीज़, वो प्रोडक्ट कैसे होने चाहिए, अपडेटेड लेटेस्ट होने चाहिए। ऐसे नहीं कि फैशन चली गई है और हम पुराने टाइप के कपड़े या फुटवेयर रख रहे हैं, वैसे नहीं होना चाहिए। अच्छे लेटेस्ट फ्रेश गुड्स रहेगा, प्रोडक्ट रहेगा तो ही कस्टमर आएगा उसे ख़रीदने के लिए। तो उसे अगर लोकल शॉप्स में ही मिल जाएगा तो वो कस्टमर ऑर्गेनाइज Retailing में जाना फिर प्रेफर नहीं करेगा। तो stock strategy, the retailer must maintain proper inventory of the stocks. Nowadays, stores can afford to install a computer that can help to monitor the level of inventory. अब हम और एक चीज़ क्या कर सकते हैं, अब छोटे से छोटे बिजनेस में भी आजकल कंप्यूटर तो रख ही सकते हैं, तो उसकी वजह से क्या होता है, हम हमारा इन्वेंट्री लेवल चेक कर सकते हैं कि हमारा स्टॉक ऑलरेडी कितना पड़ा हुआ है, कितनी रिक्वायरमेंट हो सकती है एंड हमें कितना ऑर्डर रख करना है, ये सारी ही चीज़ें हम वहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। Customer not only want product when they come for shopping but they also want fresh and quality stock. Customer को कैसी चीज़ें चाहिए होती है, fresh and quality stocks. Therefore the retailer must keep a proper inventory of stock to keep the customers satisfied and to ensure their loyalty to the store. ये सारी ही चीज़ें अगर स्टॉक हम प्रॉपरली मेंटेन करते हैं हमारे बिजनेस में, fresh and quality product provide करते हैं, तो क्या होता है, लॉयल कस्टमर्स हमारे बिजनेस में बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो ये हमारा हुआ थर्ड स्ट्रेटजी, स्टॉक स्ट्रेटजी। अब नेक्स्ट देखते हैं fourth one, special schemes to loyal customer.
अब हम क्या करेंगे, हमारे बिजनेस में जो लॉयल कस्टमर है, जो हमेशा हमारे ही बिजनेस से प्रोडक्ट लेते हैं या सर्विसेज लेते हैं लॉन्ग टर्म से, काफ़ी टाइम से वो हमारे ही बिजनेस के पास से लेते हैं, तो वो लॉयल हो गए हमारे बिजनेस के लिए, लॉयल कस्टमर बन गए। तो हम क्या कर सकते हैं, वैसे कस्टमर को स्पेशल स्कीम्स, मतलब कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज हम उनको दे सकते हैं। जैसे हमने कुछ उनको डिस्काउंट दे दिया, कुछ ऑफर्स दे दी, या फिर प्रोडक्ट एक्सचेंज करके दे दिया हमने उन्हें, या फिर फेस्टिव सीज़न में हमने उसे उन्हें कुछ गिफ्ट दे दिए, स्पेशल कुछ गिफ्ट प्रोवाइड कर दिए। ठीक है, ऐसी चीज़ें हम कर सकते हैं लॉयल कस्टमर के लिए। यहाँ पे हम सारे कस्टमर्स की बात नहीं करेंगे, सिर्फ लॉयल कस्टमर की बात हम कर रहे हैं। तो the organised retailers must come up with special schemes to loyal customers as per Pareto law. अब एज पर पैरेटो लॉ क्या बताया गया, it is said that twenty percent of the customer contribute eighty percent of the sales. अब ये चीज़ क्या बताती है कि बिजनेस में जितने ही कस्टमर्स होते हैं हमारे, अगर हम सारे ही कस्टमर्स की बात करें तो उनमें से ट्वेंटी परसेंट कस्टमर ऐसे होते हैं जो हमारे एटी परसेंट रेवेन्यू में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो वो जो ट्वेंटी परसेंट कस्टमर हो गए वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गए, लॉयल हो गए, इसीलिए हम उन्हें क्या करेंगे, स्पेशल बेनिफिट्स प्रोवाइड करेंगे। This may be also true to a certain extent in case of retail business. Retail business में भी ये फॉलो कर सकते हैं हम concept. Therefore loyal customers must be given special benefits. The retailers may give to their loyal customers special gifts during festive season, send birthday, anniversary greetings, festival greetings, complimentary offers and so on. ये सारे ही बेनिफिट्स हम प्रोवाइड कर सकते हैं हमारे लॉयल कस्टमर्स को। The retailers need to maintain customer profile which will enable to serve the customer better. और क्या कर सकता है बिजनेसमैन, जो लॉयल कस्टमर है उनका प्रोफाइल मेंटेन रखेगा, मतलब उनकी डिटेल्स उसके बिजनेस में रखेगा कि ये जो हमारे कुछ लॉयल प्रोडक्ट्स हैं उनको कौन से टाइप के लॉयल कस्टमर हैं उन्हें कौन सी टाइप के प्रोडक्ट चाहिए एंड सर्विस चाहिए, वो कौन से लोकेशन पे रहते हैं, ये सारी ही डिटेल्स वो मेंटेन कर सकता है ताकि वो उस कस्टमर को अच्छे से सर्व कर सके, अच्छी सर्विस दे सके। तो ये हमने पढ़ लिया fourth strategy, special schemes to loyal customer. अब नेक्स्ट स्ट्रेटजी हम पढ़ते हैं स्पेशल सर्विसेज के बारे में। हम हमारे बिजनेस में जो कस्टमर आते हैं, सारे ही कस्टमर्स की अब हम बात करने वाले हैं, उनको हम क्या करेंगे, कुछ स्पेशल सर्विसेज देंगे, कुछ एक्स्ट्रा सर्विस प्रोवाइड करेंगे ताकि वो ऑर्गेनाइज Retail में जाना प्रेफर ना करे एंड अनऑर्गेनाइज बिजनेस में आना ज़्यादा प्रेफर करे। अब वो स्पेशलाइज सर्विसेज कौन कौन सी होगी देखते हैं। The retailer may also offer special services to regular customers if required.
The special services may be home delivery, exchange offers, replacement of defective or unfit item, never write goods once sold will not be taken back and so on. ये सारी ही सर्विसेज हम कस्टमर को दे सकते हैं, होम डिलीवरी की, एक्सचेंज ऑफर, रिप्लेसमेंट हम करके दे सकते हैं प्रोडक्ट का। एंड दूसरा, कोई कोई प्रोडक्ट पे आ, सेलर क्या करता है, लिख देता है उसके बिजनेस में कि एक बार प्रोडक्ट सेल हुआ तो उसे वापस नहीं लिया जाएगा, तो वैसी चीज़ें वो ना लिखे ताकि कस्टमर वहाँ पे जाना प्रेफर करे। तो ये सारी हो जाएगी special service. The special services will enable the retailer to gain customer trust and confidence and as such the store turnover may increase. ये सारी ही चीज़ों से क्या होने वाला है, स्टोर का टर्नओवर जो है, सेल्स है हमारा, हमारा रेवेन्यू है वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो ये हमने देखा फिफ्थ स्ट्रेटजी जो था स्पेशल सर्विस के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं टेक्नोलॉजी। सिक्स्थ जो हम स्ट्रेटजी यूज़ कर सकते हैं वो आता है टेक्नोलॉजी का। अब ये टेक्नोलॉजी हम हमारे ऑर्गेनाइज Retailing में तो टेक्नोलॉजी होता ही है, वहाँ पे तो हर जगह पे टेक्नोलॉजी यूज़ करता होती है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर में, अनऑर्गेनाइज Retailing में, छोटे छोटे बिजनेसेस में भी बिजनेसमैन क्या कर सकता है, टेक्नोलॉजी को यूज़ कर सकता है। उसकी वजह से क्या होता है, कस्टमर को काफ़ी सारा फ़ायदा होता है, कस्टमर वहाँ कस्टमर को वहाँ जाना अच्छा लगता है एंड वो जाता है। The unorganized retailers may introduce technology to improve efficiency. For instance, electronic weighing machines may be used instead of traditional weights, which may add to the trust of the customer. देखिए यहाँ एग्जाम्पल में उन लोगों ने क्या बताया कि ट्रेडिशनल जो हम वेइंग मशीन यूज़ करते थे उसकी जगह पे हमने क्या किया, इलेक्ट्रॉनिक यूज़ किया, तो कस्टमर को देख के अच्छा लगेगा, उसको कॉन्फिडेंस आएगा बिजनेस के लिए, उसका ट्रस्ट बढ़ जाएगा। Also the technology may be used for billing, inventory and so on. ये सारी चीज़ों के लिए भी हम टेक्नोलॉजी यूज़ कर सकते हैं। प्लस आजकल तो छोटी छोटी शॉप्स में पेमेंट के लिए भी टेक्नोलॉजी यूज़ किया जाता है, जैसे हम वहाँ पे कार्ड यूज़ के यूज़ करके पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, या अदर ऑप्शन से भी कर सकते हैं जहाँ जो जहाँ पे हमें कैश ना देना पड़े। तो टेक्नोलॉजी यूज़ करके बिजनेसेस, छोटे बिजनेसेस क्या कर सकते हैं, एक स्ट्रैटेजिक एडवांटेज ले सकते हैं। आगे नेक्स्ट पॉइंट आता है ट्रेनिंग टू सेल्स स्टाफ। अब ये चीज़ क्या कर सकता है बिजनेसमैन, सेल्स स्टाफ जो कस्टमर को सेल्स करने वाला है, ठीक है, डायरेक्टली जो कस्टमर के साथ इंटरेक्शन करने वाला है, वैसे स्टाफ को या वैसे एम्प्लॉयज़ को हम क्या करेंगे, ट्रेनिंग देंगे। वैसे तो अनऑर्गेनाइज सेक्टर में एम्प्लॉयज़ बहुत ही कम रहते हैं एंड वहाँ पे ट्रेनिंग की इम्पोर्टेंस ज़्यादा नहीं हो सकती, नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर ये चीज़ बिजनेसेस फॉलो करते हैं, उनके जो सेल्स स्टाफ है उनको अच्छे से अच्छी ट्रेनिंग देते हैं, तो उससे क्या होता है, बिजनेस इसका टर्नओवर, बिजनेस का सेल्स बढ़ता है। अब आ, <coughs> उन एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दी जाती है, किस रिलेटेड दी जाएगी कि वो अच्छे से इंटरेक्शन करे, ठीक है, प्रॉपर सर्विसेज दे कस्टमर को, अच्छे से अच्छे प्रोडक्ट दिखाए, तो वैसी ट्रेनिंग प्रोवाइड की जा सकती है सेल्स स्टाफ को। The unorganised retailer may provide informal training. कैसी होगी यह ट्रेनिंग? इनफॉर्मल होगी to the sales staff, specially with reference to customer relation, relationship, product knowledge and overall general behavior with the customer. ये सारी ही चीज़ों के लिए हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे। Whenever the behavior of the staff is inappropriate, the store owner may suggest for improvement. अगर स्टाफ का पर्सन गलत बिहेवियर कर रहा है कस्टमर से, तो वहाँ पे क्या करना होगा, उससे इम्प्रूव करना होगा, उसे इम्प्रूव करने के लिए कहा जाएगा। At the same time the retailer must reward the sales staff for their good behaviour. अगर कोई पर्सन है, कोई स्टाफ है, स्टाफ मेंबर है जो अच्छे से बिहेव कर रहा है, तो फिर उसे रिवॉर्ड भी मिलना चाहिए ताकि वो और अच्छे से काम कर सके। तो ये हमने देखा सेवेंथ स्ट्रेटजी जो था ट्रेनिंग टू सेल्स स्टाफ, वो हम कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा परचेज स्ट्रेटजी। देखिए अब ये परचेज स्ट्रेटजी में क्या आता है, बिजनेसेस क्या कर सकते हैं, अनऑर्गेनाइज Retailing, अगर उन्हें पता है कि कौन से प्रोडक्ट की डिमांड ज़्यादा होती है कस्टमर की, तो वो क्या कर सकते हैं, बल्क में उस गुड्स को ख़रीद सकते हैं होलसेलर से, एंड फिर वहाँ पे उनको जो डिस्काउंट मिलता है उस डिस्काउंट का बेनिफिट वो कस्टमर को भी दे सकते हैं। ठीक है, अगर वो छोटी छोटी क्वांटिटी में बार बार गुड्स परचेस कर, करते रहेंगे तो उन्हें कोई डिस्काउंट नहीं मिलने वाला है बिजनेसेस को, एंड सामने वो कस्टमर को भी फिर फ़ायदा नहीं दे पाएंगे। लेकिन उन्होंने ज़्यादा क्वांटिटी में गुड्स परचेस किया होलसेलर के पास से, तो उन्हें कम प्राइस में मिलेगा, डिस्काउंट पे मिलेगा, तो वो डिस्काउंट का वो कुछ फ़ायदा कस्टमर को भी दे सकते हैं, कम प्राइस चार्ज कर सकते हैं कस्टमर्स को, ताकि कस्टमर उनके बिजनेस में आए, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर्स आए। तो retailers in particular area may form a group and for group purchases in order to obtain bulk discounts. देखिए और एक बात उन लोगों ने यहाँ पे बताई है, कि रिटेलर्स क्या कर सकते हैं, ग्रुप भी बना सकते हैं। मान लो कि एरिया में हमारे ही, हम जो प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं उसकी और भी तीन चार शॉप्स है, तो क्या करेंगे, हम ग्रुप बनाएंगे एंड फिर वो ग्रुप क्या करेगा, group purchases in order to obtain bulk discount. फिर वो ग्रुप रिटेलर्स जाके होलसेलर से बल्क डिस्काउंट में गुड्स परचेस कर सकते हैं। Accordingly they can pass on some discount benefit to the customer. फिर ये डिस्काउंट बेनिफिट पास ऑन किया जाता है कस्टमर्स को। This will this would enable to maintain customer patronage, मतलब कस्टमर की लॉयल्टी मेंटेन करने में ये चीज़ हेल्प करती है, क्योंकि ऑफ कोर्स अगर कस्टमर को कम प्राइस पे गुड्स मिलेगा तो कस्टमर वहीं पे वापस गुड्स लेने जाएगा। तो ये हो गई आपकी एट्थ स्ट्रेटजी, परचेज स्ट्रेटजी। अब हम नेक्स्ट स्ट्रेटजी की बात करते हैं जो है प्राइसिंग स्ट्रेटजी। अब ये जो प्राइसिंग स्ट्रेटजी है उसमें बताया गया है कि हम कस्टमर को किस तरीके से प्राइस चार्ज करेंगे ताकि कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा हमारे ही बिजनेस के पास अट्रैक्ट होते रहे। तो देखते हैं उन लोगों ने क्या बताया है। The retailers get a profit margin of 10% to 50% and even more depending on the type of product. देखिए कितना प्रॉफिट मार्जिन मिलता है रिटेलर्स को, 10 टू 50% एंड कभी-कभी ज़्यादा भी मिलता है depending on type of product. Therefore, the unorganized retailers may adopt popular pricing strategy. He may pass on part of the retailing margin to the customer. अब ये, ये जो प्रॉफिट मार्जिन अर्न करते हैं रिटेलर्स, तो थोड़ा प्रॉफिट मार्जिन का बेनिफिट वो कस्टमर्स को भी दे सकते हैं। In Indian customer even belonging to rich class are price sensitive in respect of certain purchases including retail purchases. अब कस्टमर्स हमेशा ही क्या होते हैं, प्राइस सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। प्राइस सेंसिटिव का मतलब क्या है, अगर उन्हें कहीं से भी वो अगर गुड्स ले रहे हैं, प्रोडक्ट ले रहे हैं और उन्हें पता चलेगा कि कहीं और कम प्राइस पे मिल रहा है, थोड़ा भी प्राइस चेंज रहेगा तो कस्टमर सीधा वहाँ पे शिफ्ट हो जाता है, ठीक है। और रिच लोग जो रहते हैं, रिच क्लास जो रहता है, वहाँ पे भी ये चीज़ लोग फॉलो करते हैं, वहाँ पे भी कस्टमर्स प्राइस सेंसिटिव होते हैं। Therefore, to retain and attract more customers, the retailer may operate as a discount store. तो अब ये रिटेलर क्या कर सकता है, कस्टमर उससे पता है कि प्राइस सेंसिटिव है, तो वो थोड़ा प्रॉफिट मार्जिन का बेनिफिट उनको दे के, मतलब उनको डिस्काउंट बेनिफिट दे सकता है एंड डिस्काउंट स्टोर ऑपरेट कर सकता है।
तो ये हो गया एक प्राइसिंग स्ट्रेटजी। चलिए, तो ये हमने देख लिया प्राइसिंग स्ट्रेटजी के बारे में उन लोगों ने क्या बताया था। अब आगे भी कुछ स्ट्रेटजी और दिया हुआ है, वो हम करने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। एंड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, और वीडियो पसंद आया हो स्टूडेंट्स तो प्लीज़ लाइक कर देना। Thank you so much.